नमस्कार बच्चों, कैसे आप सभी? एक बार फिर आपका स्वागत है आपके मास्टर रिवीजन क्लास में। और अब मैं लेके आऊँ आपके इतिहास का चैप्टर टू, भारत में राष्ट्रवाद। पूरे चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं बच्चों, जो एक बच्चे को हंड्रेड परसेंट मार्क्स लाने के लिए याद करना चाहिए ना, उन सभी को, पूरे चैप्टर को हमने, पूरी टीम ने हमारी, जो टीचर्स की टीम है हमारी, उन सबने बहुत मेहनत करके पॉइंट टू पॉइंट कन्वर्ट कर लिया है। और जैसा आप देख सकते हो, ये हंड्रेड परसेंट कंटेंट है, आप बिलीव मानिए। टॉपिक वाइज कवर किया है हमने। जैसे आप अपना पहला टॉपिक उठाओगे तो आपका इस चैप्टर का पहला टॉपिक आता है, पहला विश्व युद्ध, खिलाफत और असहयोग। तो यहाँ भी आपका पहला टॉपिक यही होगा और उस टॉपिक में जो हमें पढ़ना चाहिए वो सभी है। तो बिल्कुल टॉपिक वाइज है, जो आपके बुक में टॉपिक है उसके अंदर हमें पॉइंट टू पॉइंट क्या पढ़ना चाहिए, बच्चे को पेपर में कैसे लिखना चाहिए। अगर आप स्टूडेंट हो तो आपको इससे आइडिया मिल जाएगा कि पेपर कैसे करना चाहिए। अगर आप टीचर हो तो आप अपने बच्चों को जरूर सिखाएँ कि आंसर इस प्रकार से करना है पॉइंट टू पॉइंट अपने पेपर में, ताकि आपके मार्क्स हंड्रेड परसेंट आए। ये वीडियो सभी के लिए है क्योंकि इसमें हंड्रेड परसेंट कंटेंट इंक्लूड किया है। तो अगर आपने नहीं पढ़ा अब तक तो भी आपके काम आएगा, क्योंकि बहुत शॉर्ट में, बहुत आसान भाषा में ईजी लैंग्वेज रखा गया है, बच्चों की भाषा रखी गई है ताकि आपको आसान याद हो। आलतू फालतू चीज़ सब हमने हटा दी इसमें से, केवल मुद्दे की बात करिए ताकि आप पेपर आपका बहुत अच्छा जाए। और अगर आपने हंड्रेड परसेंट पढ़ रखा है तो भी आपके बहुत काम आएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हंड्रेड परसेंट कंटेंट है बच्चों। तो अगर कोई टॉपिक आपने नहीं पढ़ा होगा तो वो जरूर कवर हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर टू का रिवीजन, भारत में राष्ट्रवाद। चैप्टर का पहला टॉपिक आपका पहला विश्व युद्ध, खिलाफत और असहयोग। और पहले टॉपिक में सबसे पहले आपको जानना है कि प्रथम विश्व युद्ध का भारत पर प्रभाव क्या पड़ा। जब पहला विश्व युद्ध हुआ था तो उस पर भारत पर क्या प्रभाव पड़ा था और युद्ध के पश्चात क्या परिस्थितियां थी भारत के अंदर। ये क्वेश्चन आते हैं पेपर के अंदर। तो पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि युद्ध के कारण रक्षा संबंधी खर्चों में बढ़ोतरी हुई थी। जो युद्ध के कारण जो थे रक्षा संबंधी खर्चे जो थे वो बढ़ गए थे। इसे पूरा करने के लिए कर्जे लिए गए और टैक्स बढ़ाए गए। इसका बोझ जनता पे आया, क्योंकि जब टैक्स बढ़ेगा तो जनता ही बढ़ेगी ना वो टैक्स तो। तो इसे पूरा करने के लिए कर्जे लिए गए और टैक्स बढ़ा दिए गए। अतिरिक्त राजस्व जुटाने के लिए कस्टम ड्यूटी और इनकम, इनकम टैक्स को बढ़ाया गया। जो कस्टम ड्यूटी होती है, जो विदेशों से माल भेजते हैं या लाते हैं, उसको बढ़ा दिया गया। इनकम टैक्स को बढ़ा दिया गया। युद्ध के वर्षों में चीज़ों की कीमतें बढ़ गई। जब युद्ध चल रहा था तो जो आम चीज़ें थी, सिंपल खाने पीने की चीज़ें थी, उसकी कीमतें बहुत ज़्यादा बढ़ गई। 1913 से 1918 के बीच दाम दुगने हो चुके थे हर चीज़ के। दाम बढ़ने से आम आदमी को अत्यधिक परेशानी हुई। तो ये वो इम्पैक्ट हैं जो पहले विश्व युद्ध के कारण हुआ। तो अगर आपके पेपर में पूछता है कि भाई पहले विश्व युद्ध से भारत पर क्या इम्पैक्ट पड़ा, तो ये सब इम्पैक्ट पड़ा था। ग्रामीण इलाकों से लोगों को जबरन सेना में भर्ती किए जाने से भी लोगों को बहुत गुस्सा था। जबरदस्ती लोगों को सेना में भर्ती किया जा रहा था, लोगों को मजबूर किया जा रहा था कि आप सेना में भर्ती होइए, तो इससे भी ग्रामीण लोगों को बहुत गुस्सा था अंग्रेजों के खिलाफ।
भारत के कई भागों में उपज खराब होने के कारण भोजन की कमी हो गई थी। जब फ़सल खराब हो जाते थे तो भोजन की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती थी। फ्लू की महामारी ने समस्या को और गंभीर कर दिया। उसी समय फ्लू वगैरह फैल जाते थे, जिससे बहुत ज़्यादा लोग मारे जाते थे। 1921 की जनगणना के अनुसार अकाल और महामारी के कारण 120 लाख से 130 लाख लोग मारे गए। समझ रहे हो संख्या? कितनी बड़ी जनसंख्या है ये, जो मारे गए थे उस समय अकाल और महामारी के कारण। तो अगर आपसे पेपर में पूछता है कि प्रथम विश्व युद्ध पर, प्रथम विश्व युद्ध होने से भारत पे क्या प्रभाव पड़ा और उसके बाद की परिस्थितियाँ क्या थी तो ये पॉइंट आपको याद रखना है, जिसमें आपको बताना है कि जो रक्षा संबंधी खर्चे थे बढ़ गए, पूरा कर्ज करने के लिए कर्ज लिए गए, टैक्स बढ़ाए गए, कस्टम ड्यूटी बढ़ा दिया, इनकम टैक्स बढ़ा दिया गया युद्ध के दौरान चीज़ों की कीमतें दोगुनी हो गई, सत्रह से अठारह के बीच में दाम दोगुने हो चुके थे, दाम बढ़ने से आम आदमी बहुत परेशान थे। ग्रामीण इलाकों में लोगों को जबरन सेना में भर्ती किया जाने थे, इससे भी लोग बहुत ज़्यादा गुस्से में थे अंग्रेज़ों के खिलाफ। भारत के कई भागों में उपज खराब हो, हो जाने के कारण भोजन की बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी और फ्लू ने एक और समस्या पैदा कर ली थी कि फ्लू की महामारी ने समस्या को और गंभीर कर दिया था और 120 लाख से 130 लाख लोग लगभग मारे गए थे। उसके बाद आता है सत्याग्रह का विचार। ये टॉपिक आता है, इसमें आपको याद करना है सबसे पहले सत्याग्रह का अर्थ, मतलब इसकी परिभाषा क्या होती है, सत्याग्रह का मतलब क्या होता है। तो आपके बुक से ही लिया गया है। यह सत्य तथा अहिंसा पर आधारित एक तरह का जन आंदोलन करने का रास्ता था। सत्य और अहिंसा पर आधारित, यानी आप सत्य के साथ खड़ा रहिए और अहिंसा करिए, मतलब कभी भी हिंसा का साथ नहीं देना, अहिंसा रखना अपने अंदर। तो सत्य और अहिंसा पर आधारित एक तरह का जन आंदोलन करने का रास्ता था ये। सत्याग्रह ने सत्य पर बल दिया, यानी अगर आप सही के साथ हो तो आप सही हो एकदम, आपको कोई हरा नहीं सकता। गांधी जी का मानना था कि अहिंसा के माध्यम से एक सत्याग्रही लड़ाई जीती जा सकती है। और गांधी जी मानते थे कि आप बिना हिंसा करे भी अगर आप सत्य का साथ दे रहे हो तो आप लड़ाई ज़रूर जीतोगे। तो अगर पेपर पूछा जाता है सत्याग्रह का अर्थ, तो आपको ये बताना है कि सत्य और अहिंसा के साथ आपको एक सत्य और अहिंसा का आंदोलन था ये, और सत्याग्रह में सत्य पर बल दिया जाता है। और गांधी जी मानते थे कि अगर आप सत्य के साथ हो तो हिंसा किए बिना भी आप लड़ाई जीत सकते हो। महात्मा गांधी द्वारा भारत में किए गए सत्याग्रह के आरंभ। अब महात्मा गांधी ने सत्याग्रह आरंभ किया था, वो कैसे शुरू हुआ था? तो पहला पॉइंट बताओगे कि महात्मा गांधी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। हम सबको पता है कि दक्षिण अफ्रीका से आए थे महात्मा गांधी 1915 में। गांधी जी की जन आंदोलन की उपन्यास पद्धति को सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। और आते ही उन्होंने सबसे पहले सत्याग्रह स्टार्ट किया था। इंडिया में जब वो आए थे तो उन्होंने सत्याग्रह नाम का आंदोलन शुरू किया था। सबसे पहले उन्होंने चंपारण, जो कि बिहार में 1917 में दमनकारी बागान व्यवस्था के खिलाफ नील की खेती करने वाले किसानों को प्रेरित किया था। तो सबसे पहला आंदोलन उनका चंपारण में था, जो कि बिहार में 1917 में, जिसमें नील की खेती जो कर रहे थे किसान, उनके लिए उन्होंने सत्याग्रह किया था। तो सबसे पहला उन्होंने सत्याग्रह यहाँ पे किया था। फिर 1917 में ही खेड़ा गुजरात के किसानों को कर में छूट दिलवाने के लिए, टैक्स में छूट दिलाने के लिए उनके संघर्ष में समर्थन दिया और फ़सल खराब हो जाने व प्लेग महामारी के कारण किसान लगान चुकाने की हालत में नहीं थे। तो दूसरा सत्याग्रह उन्होंने गुजरात में जाके किया था, खेड़ा में, जब वहाँ के जो किसान थे वो लगान नहीं भर पा रहे थे क्योंकि उनकी फ़सल वगैरह खराब हो गई थी, तो उनके लिए उन्होंने किया था। और तीसरा, अहमदाबाद गुजरात में ही 1918 में कपड़ा कारखानों में काम करने वाले मजदूरों के समर्थन में सत्याग्रह आंदोलन किया था। तो आप देखिए, गांधी जी 1915 में आए और आते ही उन्होंने सत्याग्रह आरंभ कर दिया था। सबसे पहले बिहार चंपारण में, फिर गुजरात के खेड़ा में, फिर गुजरात के अहमदाबाद में। तो लगातार जो था सत्याग्रह आंदोलन जो है गांधी जी स्टेप बाय स्टेप अलग अलग जगहों पर जाके कर रहे थे। उसके बाद ही 1918 के जस्ट बाद ही रॉलेट एक्ट आया जो 1919 में। रॉलेट एक्ट में क्या था? रॉलेट एक्ट का मुख्य प्रावधान क्या था कि राजनीतिक कैदियों को बिना मुकदमा चलाए, जो राजनीतिक पार्टी थी या राजनीतिक नेता जो थे ना, उन पे बिना मुकदमा चलाए दो साल तक जेल में रखने का प्रावधान था। अंग्रेज़ों ने एक रॉलेट एक्ट बनाया था उन्नीस सौ उन्नीस में। उसमें खास बात यह थी कि उस, उन बिना मुकदमा चलाए, यानी बिना गलती के अगर आपको पकड़ भी लिया जाए ना, तो दो साल तक जेल में आपको रखा जा सकता है। तो ये रॉलेट एक्ट का प्रावधान था। इसका उद्देश्य क्या था रॉलेट एक्ट का? कि भारत में जो राजनीतिक गतिविधियाँ हैं उसको दमन करने के लिए, कि भारत कहते हैं जो राजनीतिक गतिविधियाँ चल रही है, जो नेता वगैरह हैं, लीडर वगैरह हैं, उनको उठाओ, उनको जेल में डाल दो। तो जब नेता ही चले जाएँगे तो राजनीति होगी नहीं। तो रॉलेट एक्ट का प्रावधान याद रखना आपको और दूसरा उसको उद्देश्य याद रखना है। इस पेज पे क्या क्या जाना है एक बार जल्दी रिवाइज करा देता हूँ आपको। सबसे पहले मैंने आपको बताया कि प्रथम विश्व युद्ध का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। तो युद्ध के कारण रक्षा संबंधी खर्चे में बढ़ोतरी हुई, तो कर्जे लिए गए और टैक्स बढ़ाए गए, कस्टम ड्यूटी बढ़ा दिया गया, इनकम टैक्स बढ़ा दिया गया, चीज़ों की कीमतें दुगुनी हो गई थी, ठीक है, और आम आदमी इससे बहुत ज़्यादा परेशान थे। लोगों को जबरन सेना में भर्ती कराए जाने से लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा थे। कई भागों में उपज खराब हो जाने के कारण भोजन की बहुत ज़्यादा कमी हो जाती थी और फ्लू की महामारी ने और ज़्यादा समस्या जो था वो गंभीर कर दिया। 120 से 130 लाख लोग मारे गए थे अकाल और महामारी के कारण। सत्याग्रह का मतलब मैंने आपको बताया था सत्य और अहिंसा के लिए आंदोलन। इसमें सत्याग्रह ने सत्य पर बल दिया था और गांधी जी मानते थे कि अहिंसा के माध्यम से भी आप अगर सत्य के लिए खड़े हो ना तो आप लड़ाई जीत सकते हो। गांधी जी ने सत्याग्रह का आरंभ कैसे किया? तो 1915 में आए थे दक्षिण अफ्रीका से और आते ही सबसे पहले उन्होंने सत्याग्रह नाम का आंदोलन शुरू किया था। सबसे पहला आंदोलन उन्होंने बिहार में चंपारण में किया था 1917 में नील की खेती करने वाले किसानों के लिए। फिर 1917 में उन्होंने खेड़ा गुजरात जो टैक्स में छूट दिलाने के लिए और फ़सल खराब हो जाने के कारण प्लेग महामारी के कारण वहाँ के किसान जो थे लगान नहीं चुका पा रहे थे, तो उनके लिए भी उन्होंने सत्याग्रह आंदोलन किया था। फिर वो गुजरात में अहमदाबाद 1918 में जो कपड़ा कारखाने में मजदूर वगैरह थे उनके लिए सत्याग्रह आंदोलन किया।
वहीं पर अगले साल ही 1900, देखिए लाइन से पढ़ रहा हूँ, 1915 में आए वो, 1917 में आंदोलन हुआ, 1918 में आंदोलन हुआ, उसके बाद 1919 रॉलेट एक्ट बनाया अंग्रेजों ने। इसका मुख्य प्रावधान ये था कि राजनीतिक जो दल हैं, जो नेता हैं, उन पर बिना मुकदमा चलाए दो साल तक उनको जेल में रखा जा सकता था। इसका उद्देश्य था कि राजनीतिक गतिविधियों को दमन करना, कि किसी प्रकार जो नेता वगैरह उनको उठाकर जेल में डाल दो। उसके बाद रॉलेट एक्ट की बिल्कुल विशेषता आपको याद रखनी है पॉइंट टू पॉइंट। वो क्या क्या विशेषता है? इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा, ये अंग्रेजों के काउंसिल का नाम था, इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल द्वारा 1919 में रॉलेट एक्ट को पारित किया गया था। भारतीय सदस्यों ने इसका समर्थन नहीं किया था, लेकिन फिर भी यह पारित हो गया। जब अंग्रेजों ने, जब अंग्रेजों की इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल ने उन्नीस सौ उन्नीस में रॉलेट एक्ट बनाया, तो भारतीय सदस्य ने इसका समर्थन नहीं किया, किसी भी राजनीतिक पार्टी ने समर्थन नहीं किया उस समय, लेकिन फिर भी इसको लागू कर दिया गया। इस एक्ट ने सरकार को राजनीतिक गतिविधियों को कुचलने के लिए, जो मैंने अभी आपको बताया, असीम शक्ति प्रदान कर दी। किसी तरह से राजनीतिक गतिविधियों को कुचलना था। इसके तहत बिना ट्रायल के ही राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बंदी बनाया जा सकता था। यह भी मैं आपको बता चुका हूं कि बिना ट्रायल, बिना मुकदमा चलाए ही राजनीतिक दल के जो नेता हैं उनको दो साल तक जेल में रखा जा सकता था। 6 अप्रैल 1919 को रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने राष्ट्रव्यापी आंदोलन की शुरुआत करी। तो ये डेट याद रखना, 6 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस रॉलेट एक्ट के विरोध में गांधी जी ने राष्ट्रव्यापी आंदोलन शुरू किया। हड़ताल के आह्वान को भारी समर्थन प्राप्त हुआ। अलग अलग शहरों में लोग इसके समर्थन में निकल पड़े, दुकानें बंद हो गई, रेल कारखानों, मजदूर हड़ताल पर चले गए। तो गांधी जी ने पहला शुरू करा इन्होंने देशव्यापी या राष्ट्रव्यापी आंदोलन, जिसका बहुत ज़्यादा समर्थन मिला। अलग अलग जगहों पर दुकानें बंद कर दी गई, रेल कारखाने जो हड़ताल पर चले गए सब मजदूर वगैरह। अंग्रेजी हुकूमत ने रा, राष्ट्रवादियों पर कठोर कदम उठाने का निर्णय लिया। अब जब अंग्रेजों ने देखा कि गांधी जी को बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा है, तो उन्होंने बहुत कठोर कदम उठाए। जो राष्ट्रवादी थे, यानी जो गांधी जी के साथ दे रहे थे, उनके खिलाफ बहुत ज़्यादा सख्त कदम उठाए। कई स्थानों, स्थानीय नेताओं को बंदी बना लिया गया और महात्मा गांधी को दिल्ली प्रवेश करने पर रोक लगा दी गई। तो जो स्थानीय नेता थे उनको उठाकर जेल में डाल दिया गया, दो साल तक उनको जेल में रखा गया। इवन गांधी जी को भी दिल्ली में आने पर रोक लगा दी गई। और इसी रॉलेट एक्ट का विद्रोह के बाद जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, जो हम सब जानते हैं, इतिहास में बहुत बड़ी घटना थी, जघन्य अपराध था अंग्रेजों का ये। तो जालियांवाला बाग हत्याकांड के बारे में जान लेते हैं। 10 अप्रैल 1919 को अमृतसर में पुलिस ने शांतिपूर्ण प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाई। अब ये जो रॉलेट एक्ट था ना, अभी आपने पढ़ा था रॉलेट एक्ट, इसका विरोध कर रहे थे।
रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे, मतलब अमृतसर के जो लोग थे वो रॉलेट एक्ट का विरोध कर रहे थे, शांतिपूर्वक तरीके से वो विरोध कर रहे थे, लेकिन पुलिस ने उन पर गोलियाँ चला दी। इसके कारण लोगों ने जगह जगह पर सरकारी संस्थाओं पर आक्रमण किया। अमृतसर में मार्शल लॉ लागू हो गया और इसकी कमान जनरल डायर के हाथों में सौंप दी। तो जब बच्चों अमृतसर में रॉयल एक्ट का विरोध कर रहे थे लोग और उन पर गोलियाँ चला दी अंग्रेजों ने या पुलिस वालों ने, तो ये जो था विद्रोह और ज्यादा फैल गया, लोग गुस्से में आ गए। तो जब गुस्से में आ गए तो अमृतसर में मार्शल लॉ घोषित हो गया। मार्शल लॉ में अंग्रेज जिसे आजकल कर्फ्यू बोलते हैं, उसे उस समय मार्शल लॉ कहते थे। तो मार्शल लॉ लागू हो गया और जनरल डायर को कमान सौंप दी अंग्रेजों ने। जालियांवाला बाग का दुखद नरसंहार तेरह अप्रैल को, देखिए तीन दिन बाद हुआ ना ये। तो क्या हुआ कि वहाँ पे ना जालियांवाला बाग में ना मेला लगा हुआ था और मेले में बहुत सारे गाँव के लोग आए थे जिनको कुछ नहीं पता था कि अमृतसर में हुआ क्या है। तो तेरह अप्रैल को उस दिन हुआ जिस जिस दिन पंजाब में बैसाखी मनाई जा रही थी। मैंने आपको अभी कहा कि तेरह अप्रैल को वहाँ पे बैसाखी मनाई जा रही थी, तो गाँव के बहुत सारे लोग आए थे अमृतसर घूमने फिरने जाते हैं हम भी, तो लोगों को पता ही था कि अमृतसर में हुआ क्या ऐसा। ग्रामीणों का एक जत्था जालियांवाला बाग में लगे एक मेले में शरीक होने आया था। बहुत सारे गाँव के लोग वहाँ पर मेले में शामिल होने आए थे। यह बाग चारों तरफ से बंद था और निकलने के रास्ता संकीर्ण थे, मतलब एक ही रास्ता था, एक ही गेट था निकलने का। जनरल डायर ने निकलने के सारे रास्ते बंद कर दिए और भीड़ पर गोली चलवा दी। अब जनरल डायर वहाँ पहुँचा और वहाँ पर जो गेट था उसको बंद करवा दिया और अंधाधुंध गोली चलवा दी। इस दुर्घटना में सैकड़ों लोग मारे गए। सरकार का रवैया बड़ा ही क्रूर था, इससे चारों तरफ हिंसा फैल गई। महात्मा गांधी ने आंदोलन को वापस ले लिया क्योंकि वो हिंसा नहीं चाहते थे। अब जब लोगों में खबर फैल गई कि भाई यहाँ पर सैकड़ों लोग मारे गए हैं, क्योंकि बहुत बड़ा अपराध था। मैं तो सल्यूट करता हूँ उन देशवासियों को जिन्होंने बहुत ज़्यादा हमारे लिए खून बहाए, हमारे लिए जान दी है। मैं अपने वीडियो के माध्यम से श्रद्धांजलि जरूर दूँगा उन सभी भाइयों को, अपने बहनों को जिन्होंने इस देश के लिए बहुत काम किया है। चलिए टॉपिक पे आते हैं। तो जनरल डायर ने रास्ते बंद करवा के गोली चलवा दी, तो इससे क्या हुआ, सैकड़ों लोग मारे गए। अभी जब ये खबर फैल गई ना पूरे अमृतसर में, पंजाब में, तो बहुत ज़्यादा हिंसा फैल गया और धीरे धीरे हिंसा ही पूरे देश में फैल गया। तो महात्मा गांधी ने आंदोलन वापस ले लिया। अब कई लोग कहते हैं कि महात्मा गांधी ने वापस क्यों लिया, नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि बच्चों महात्मा गांधी का लॉजिक ही यही था, अहिंसा के सत्य के लिए लड़ो बट अहिंसा के साथ रहो, हिंसा मत करो। तो जो भी था, महात्मा गांधी ने हिंसा को भड़कते हुए देखते हुए अपना जो आंदोलन था सत्याग्रह वाला वो वापस ले लिया। अब जालियांवाला बाग हत्याकांड का प्रभाव क्या पड़ा देश पर, राजनीति पर क्या प्रभाव पड़ा? भारत के बहुत सारे शहरों में लोग सड़कों पर उतर आए, हड़तालें होने लगी, लोग पुलिस से मोर्चा लेने लगे, पुलिस से ही लड़ने लगे, सरकारी इमारतों पर हमले होने लगे। सरकार ने निर्ममतापूर्वक रवैया अपनाया। अब अंग्रेज भी कहाँ मानने वाले थे, उन पे हथियार थे।
तो सरकार ने भी निर्ममता पूर्वक अपनाया मतलब कठोर, सख्त नीति अपनाई, जो लोग जलियांवाला बाग के बाद भड़क गए थे उनके खिलाफ। लोगों को अपमानित और आतंकित किया गया। सत्याग्रहियों को ज़मीन पर नाक रगड़ने के लिए, सड़क पर घिसकर चलने के लिए और सा, सारे साहिबों यानी अंग्रेज़ों को सलाम करने के लिए मजबूर किया गया। तो एक तरह से अंग्रेज़ों ने ठान लिया था कि ये जो आंदोलन है वो उसको कुचल के रहेंगे। तो उन्होंने क्या करते थे, वो सत्याग्रहों को जब पकड़ लेते थे तो उनको नाक रगड़ने के लिए मजबूर करते थे मतलब उनकी बेइज्जती करते थे। सड़क पर घिसकर चलने के लिए सा, सारे अंग्रेज़ों को सलाम करने के लिए मजबूर करते थे। लोगों को कोड़े मारे गए और इवन जो पंजाब में एक गाँव है गुजरांवाला, उस गाँव पर बम बरसाए गए। तो ये जलियांवाला बाग हत्याकांड का प्रभाव था जो उस समय पड़ा था पूरे देश पर, उसकी राजनीति पर। उसके बाद आया था खिलाफत का मुद्दा, ठीक है? जलियांवाला बाग के जस्ट थोड़ी दिन बाद आया था खिलाफत का मुद्दा। अभी क्यों आया था ये भी मैं आपको बताऊँगा। पहले यहाँ पे एक टॉपिक को पढ़ लेते हैं। पहले मैंने आपको बताया रॉलेट एक्ट, इसमें बताया था कि अंग्रेज़ों का जो काउंसिल था जिसे बोलते हैं इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल, उसने 1919 में रॉलेट एक्ट को पारित किया। अब भारतीय सदस्यों ने इसका समर्थन नहीं किया था, फिर भी इसे जबरदस्ती लागू कर दिया गया। रॉलेट एक्ट ने सरकार को राजनीतिक कैदियों को चलने का एक असीम शक्ति दे दी। इसके तहत बिना ट्रायल चलाए राजनीतिक कैदियों को दो साल तक बंदी बनाया जा सकता था। 6 अप्रैल 1919 को रॉलेट एक्ट का विरोध करने के लिए गांधी जी ने आंदोलन शुरू करी। हड़ताल का उन्होंने रिक्वेस्ट किया लोगों से, उन्हें बहुत समर्थन मिला। लोग सड़कों पर निकल आए, दुकानें बंद कर दी, रेल के कारखाने के जो मजदूर थे वो सब हड़ताल पे चले गए। अंग्रेजी हुकूमत ने राष्ट्रवादियों को कठोर कदम उठाने का निर्णय लिया। कई स्थानों पर नेताओं को बंदी बना लिया गया, जेल में डाल दिया गया। महात्मा गांधी जी को दिल्ली में आने से रोक दिया गया। जालियांवाला बाग उसी रॉलेट एक्ट के कारण ये ये इसी का परिणाम था, ठीक है। ये चीज हमेशा याद रखना। तो लोग तो जो थे वो 10 अप्रैल, देखिए ना 6 अप्रैल को तो उन्होंने गांधी जी ने रिक्वेस्ट ही करा है और सिर्फ 3-4 दिन बाद की घटना है ये। तो 10 अप्रैल को अमृतसर में जो लोग थे वो शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे थे, लेकिन पुलिस वालों पर गोलियाँ चला दी, जिसके कारण लोग जो है भड़क गए, उन्होंने सरकारी संस्थानों पर आक्रमण कर दिया। तो अमृतसर में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया और जनरल डायर को कमान दे दी। अब 13 अप्रैल को बहुत सारे लोग पंजाब में बैसाखी मना रहे थे और जलियांवाला बाग में मेला लगता था। तो ग्रामीण लोग आए थे जलियांवाला बाग घूमने वगैरह आए थे, उनको नहीं पता था इसके बारे में कुछ भी। तो इस बाग को चारों तरफ से बंद कर दिया गया जनरल डायर के द्वारा और फिर उन पर अंधाधुंध गोलियाँ चलवा दी गई। तो जब गोलियाँ चला दी तो सैकड़ों लोग मारे गए और जब मारे गए तो उसके बाद हिंसा और ज्यादा फैल गई। तो महात्मा गांधी जी ने उसके बाद ये जो था वो अपना जो रॉलेट एक्ट का वो विरोध कर रहे थे, आंदोलन थे, वो वापस ले लिया, क्योंकि वो नहीं चाहते थे हिंसा हो और और ज्यादा लोग मरे। अच्छा, जालियांवाला बाग हत्याकांड का प्रभाव क्या पड़ा? तो बहुत सारे लोग शहरों जो लोग थे वो सड़कों पर उतर आए थे।
हड़तालें होने लगी थी, पुलिस से मोर्चा लेने लगे लोग, सरकारी इमारतों पर हमले होने लगे। सरकार ने भी मतलब अंग्रेज़ों ने भी इसका बहुत निर्ममतापूर्वक रवैया अपनाया, लोगों को अपमानित किया, आतंकित किया। जब वो सत्याग्रह को पकड़ लेते थे तो उनको नाक रगड़ने के लिए मजबूर करते थे, सड़क पर घिसकर चलने, सारे अंग्रेज़ों को सलाम करने के लिए मजबूर करते थे, उन पर कोड़े बजाए गए और गुजरांवाला पंजाब का जो गाँव है उस पर बम बरसाए गए। तो ये जालियांवाला बाग हत्याकांड का प्रभाव था। अगला आता है खिलाफत का मुद्दा। उसी समय खिलाफत का मुद्दा उठा। खलीफा वर्ड, जो मुस्लिम बच्चे हैं उनको पता होगा खलीफा का मतलब। खिलाफत शब्द खलीफा से निकला हुआ है, जो ऑटोमन तुर्की का सम्राट के साथ साथ इस्लामिक विश्व का आध्यात्मिक नेता भी थे। देखिए, जो मुस्लिम धर्म के, इस्लामिक धर्म के जो आध्यात्मिक, आध्यात्मिक, आध्यात्मिक नेता थे उनको खलीफा बोला जाता है, ठीक है। तो जब ऑटोमन साम्राज्य की हार हुई तो ये उनका डर था इस्लाम वाले लोगों का कि जब ऑटोमन तुर्की यानी ऑटोमन साम्राज्य की हार हुई है तो जो अंग्रेज है ना वो उनके खलीफा के खिलाफ बहुत सख्त नीति अपना सकते हैं। तो प्रथम विश्व युद्ध में तुर्की की हार हुई थी, यह अफवाह फैल गई थी कि तुर्की पर एक अपमानजनक संधि थोपी जाएगी, इसलिए खलीफा की तत्कालिक शक्तियों की रक्षा के लिए, यानी मुस्लिम जो थे अलग-अलग देशों में वो नहीं चाहते थे कि उनके जो खलीफा है उनके, उनके साथ कोई सख्त नीति अपनाई जाए, तो उनकी शक्तियों की रक्षा करने के लिए 1919 में अली बंधुओं ने, ये नाम याद रखना, अली बंधुओं द्वारा बॉम्बे में एक खिलाफत समिति का गठन किया गया, ठीक है। ये देखिए ना, लाइन से ही चल रहा है, 1919 में ही बात हुई थी, 1919 में ही चल रहा था ये सब घटना। उसके बाद ये आ गया आपका खिलाफत का मुद्दा। तो खिलाफत शब्द खलीफा से निकला हुआ है, जो ऑटोमन तुर्की का सम्राट होने के साथ साथ इस्लामिक विश्व के आध्यात्मिक नेता भी थे वो। तो प्रथम विश्व युद्ध में जब तुर्की की हार हुई थी तो यह अफवाह फैल गई कि तुर्की पर बहुत अपमानजनक संधि थोपी जाएगी, इसलिए अपने खलीफा की शक्तियों की रक्षा के लिए, अपने नेता, अपने खलीफा, अपने आध्यात्मिक गुरु की रक्षा के लिए 1919 में अली बंधुओं ने बॉम्बे में एक समिति बनाया जिसका नाम रखा गया खिलाफत समिति, ठीक है, ये बनाया उन्होंने। अब इसका क्या प्रभाव पड़ा तो चलिए आगे बताते हैं आपको अगले पेज पर क्या प्रभाव पड़ा। महात्मा गांधी ने क्यों खिलाफत का मुद्दा उठाया। अब अली बंधु जो थे वो गांधी जी के पास पहुँचे कि जो तुर्की है उसकी हार हुई है तो हमारे जो खलीफा है उनके हो सकता है अधिकार का हनन हो, तो आप हमारा साथ दीजिए। तो गांधी जी ने भी साथ दिया, खिलाफत के मुद्दे को उन्होंने भी उठाया। रॉलेट सत्याग्रह की असफलता के बाद, अब रॉलेट सत्याग्रह सत्याग्रह तो असफल हो गया था क्योंकि गांधी जी ने अपना जो आंदोलन था वापस ले लिया जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद। तो रॉलेट सत्याग्रह की असफलता के बाद से ही महात्मा गांधी पूरे भारत में और भी ज्यादा जनाधार वाला आंदोलन खड़ा करना चाहते थे। महात्मा गांधी चाहते थे एक ऐसा आंदोलन जिसमें ना हर कोई भाग ले। अभी सारे लोग भाग नहीं ले रहे थे, तो खिलाफत का मुद्दा बेसिकली उन्होंने इसलिए उठाया था कि अगर मैं खिलाफत का मुद्दा उठा लूँगा ना तो जो हमारे मुस्लिम भाई हैं, वो भी आंदोलन में शामिल हो जाएँगे। उन्होंने विश्वास था कि बिना हिंदू और मुस्लिम को एक दूसरे के समीप लाए ऐसा कोई अखिल भारतीय आंदोलन खड़ा नहीं किया जा सकता। गांधी जी को पता था कि सभी हिंदू और सभी मुस्लिम जब तक नहीं आएँगे ना एक साथ, तब तक कोई बड़ा आंदोलन नहीं खड़ा कर सकते वो। इसलिए उन्होंने खिलाफत का मुद्दा उठाया, क्योंकि खिलाफत का मुद्दा उठाने से जो मुस्लिम भाई थे, वो भी शामिल हो गया इनके सत्याग्रह में। तो अब ये बड़ा आंदोलन हो गया था। इसलिए महात्मा, कई बार पूछा था कि महात्मा गांधी ने खिलाफत का मुद्दा क्यों उठाया? क्योंकि वो हिंदू मुस्लिम को साथ लाना चाहते थे, ताकि वो मिलकर अंग्रेज़ों के खिलाफ लड़ सके। अब आता है असहयोग आंदोलन, ठीक है? असहयोग क्यों? अभी तो सत्याग्रह था, अब असहयोग आंदोलन होगा। अपनी प्रसिद्ध पुस्तक स्वराज 1919 में महात्मा गांधी ने लिखा कि भारत में पहले आपको स्वराज का मतलब पता होना चाहिए ना, जब तक आपको स्वराज का असहयोग का मतलब नहीं पता होगा, जब तक आपको असहयोग का मतलब नहीं पता होगा ना, आप उसको नहीं समझ सकते सही से। तो पहले असहयोग का मतलब समझते हैं। तो महात्मा गांधी ने बहुत प्रसिद्ध किताब लिखी थी जिसका नाम था स्वराज 1909 में लिखी थी। उस किताब में उन्होंने कहा था कि अंग्रेज़ी राज इसलिए स्थापित हो पाया, भारत में अंग्रेज़ी शासन इसलिए हो पाया क्योंकि भारतीयों ने उनके साथ सहयोग किया और उसी सहयोग के कारण अंग्रेज़ी हुकूमत करते रहे। सही बात है, अंग्रेज़ी हुकूमत इसलिए यहाँ पर सस्टेन कर पाए क्योंकि भारतीयों ने उनका साथ दिया था। हर चीज में, अगर पुलिस की बात करो, मिलिट्री की बात करो, तो उस समय इंडियन थे। तो गांधी जी कहते थे कि अंग्रेज़ इसलिए यहाँ पर रह पाए क्योंकि भारत के लोग उसको, उनको सहयोग दे रहे हैं। यदि भारतीय सहयोग करना बंद कर दे तो अंग्रेज़ी राज एक साल के अंदर चरमरा जाएगी। अगर सारे भारतीय एक साथ अंग्रेज़ों का साथ देना बंद कर दे तो अंग्रेज़ी हुकूमत है वो बिल्कुल चरमरा जाएगी और स्वराज आ जाएगा, यानी हमें स्वराज मिल जाएगा, यानी स्वराज, स्वयं राज कर पाएँगे हम। गांधी जी को विश्वास था कि यदि भारतीय लोग सहयोग करना बंद कर दें, इसलिए बोलते हैं असहयोग, मतलब आपको सहयोग नहीं करेंगे मिलिट्री में, आर्मी में, और अगर हम बात करें पुलिस में, सरकारी नौकरियों में, तो उन्होंने रिक्वेस्ट करा भारतीय लोगों से कि आप अंग्रेज़ों का साथ मत दो, उनको सहयोग ना दो। तो गांधी जी को विश्वास था कि यदि भारतीय लोग सहयोग करना बंद कर देंगे तो अंग्रेज़ों के पास भारत को छोड़कर जाने के अलावा और कोई रास्ता बचेगा ही नहीं। असहयोग आंदोलन का कारण क्या था? गांधी जी ने असहयोग आंदोलन क्यों शुरू करा, उसका कारण क्या था? पहला, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय जनता का शोषण होना, अंग्रेज़ों द्वारा स्वराज प्रदान करने में मुकर जाना। पहले अंग्रेज़ों ने पता है क्या कहा था कि जब प्रथम विश्व युद्ध खत्म हो जाएगा ना तो हम स्वराज के बारे में सोचेंगे, बट जैसे ही युद्ध खत्म हुआ तो वो मुकर गए अपनी बातों से। रॉलेट एक्ट पारित हो गया, उसके बाद ही यहाँ विश्व युद्ध खत्म हुआ और रॉलेट एक्ट पारित कर दिया, सभी नेताओं को जेल में भरने लगे। जालियांवाला बाग हत्याकांड एक मेन रीजन है। और कलकत्ता अधिवेशन 1920 में कांग्रेस द्वारा असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव बहुमत से पारित होना, यानी कांग्रेस के सभी नेता चाहते थे कि असहयोग आंदोलन शुरू किया जाए, एक ऐसा आंदोलन जिसमें आम जनता भी अंग्रेज़ों का सा, साथ देने से मना कर दे।
तो असहयोग आंदोलन के मुख्य कारण ये थे, एक तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेजों द्वारा भारतीयों का शोषण करना, अंग्रेजों द्वारा स्वराज प्रदान करने से मुकर जाना, रॉलेट एक्ट का पारित होना, जालियांवाला बाग हत्याकांड होना और 1920 में कांग्रेस अधिवेशन जो कलकत्ता में हुआ था उसमें ये बात बहुमत से पारित हुई कि सभी कांग्रेस नेता चाहते थे कि असहयोग आंदोलन शुरू किया जाए। असहयोग आंदोलन के कुछ प्रस्ताव आपको याद रखने हैं। पहला, अंग्रेजी सरकार द्वारा प्रदान की गई उपाधियों को वापस करना। अब सभी भारतीयों से पता है क्या रिक्वेस्ट किया गया कि आपको जो अंग्रेजों ने जो उपाधि दी है, यानी जो अवार्ड दिए है, उन सबको वापस कर दो। तो अवार्ड वापस करने से ना इनको सिंबल मिलता है कि अब हम आपका साथ नहीं देंगे। सिविल सर्विस, सेना, पुलिस, कोर्ट, लेजिस्लेटिव काउंसिल, स्कूलों का बहिष्कार किया गया, ठीक है, इन सब का बहिष्कार किया गया। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, उनको जला दिया गया। यदि सरकार अपनी दमनकारी नीतियों के बाज ना आए तो संपूर्ण अवज्ञा आंदोलन शुरू करना, यानी धमकी भी दे दी हम लोगों ने अंग्रेजों को कि अगर आपने अपनी दमनकारी नीति बंद नहीं करी ना तो हम अवज्ञा आंदोलन भी करेंगे। अवज्ञा मतलब आपकी आज्ञा भी, अभी तो हम आज्ञा मान रहे हैं, अभी तो हम असहयोग कर रहे हैं, बाद में आज्ञा मानने से भी मना कर देंगे, तो उसको अवज्ञा आंदोलन बोलते हैं। तो अगर पूछा जाए असहयोग आंदोलन के कुछ प्रस्ताव, तो पहला तो आपको बताना है उपाधि वापस करने वाला, दूसरा सिविल सर्विस, सेना, पुलिस, कोर्ट, लेजिस्लेटिव काउंसिल, स्कूलों का बहिष्कार करने लगे सारे बच्चे, विदेशी वस्तुओं को बहिष्कार होने लगा, जलाने लगे, सरकार अपनी दमनकारी नीति से बाज नहीं आई तो संपूर्ण अवज्ञा आंदोलन शुरू करना, ये भी बता दिया अंग्रेजों को। आंदोलन के भीतर अलग अलग धाराएं, अब इसमें क्या था, ये पार्ट टू स्टार्ट होता है आपका यहां से। अब ये आंदोलन तो शुरू हो गया था असहयोग आंदोलन, लेकिन इस आंदोलन में ना सबकी अपनी अपनी आकांक्षाएं थी, मतलब उम्मीदें थी। असहयोग खिलाफत आंदोलन की शुरुआत जनवरी 1921 में हुई थी। ये दोनों आंदोलन साथ हो गए, असहयोग और खिलाफत आंदोलन। इसकी शुरुआत 1921 में हुई थी। विभिन्न सामाजिक समूहों ने आंदोलन में हिस्सा लिया, परंतु प्रत्येक वर्ग की अपनी अपनी आकांक्षाएं थी, सबकी अपनी अपनी उम्मीदें थी कि स्वराज का मतलब ये है, सबने अपने अपने तरीके से डिफाइन किया। सभी के लिए स्वराज का अर्थ भिन्न था, अलग अलग था। प्रत्येक सामाजिक समूह ने आंदोलन में भाग लेते हुए स्वराज का मतलब एक ऐसा युग लिया जिसमें उसके सभी कष्ट और सारी मुसीबतें खत्म हो जाएगी। मतलब सब ये आ, आ, मानने लगे थे कि अगर स्वराज स्वराज आ जाएगा ना इंडिया के अंदर, भारत के अंदर, तो उनके जीवन के सारे मुसीबतें खत्म हो जाएगी। तो सबने स्वराज का अपना मतलब लिया। कोई ग्रामीण के लोग अलग मतलब निकाल लेते, शहर के लोग अलग मतलब निकाल लेते, मजदूर अलग मतलब निकाल लेते, तो सबके लिए स्वराज के अलग अलग मतलब थे। ठीक है, इस पेज पर हमने क्या क्या जाना जल्दी बताता हूँ। महात्मा गांधी ने खिलाफत का मुद्दा क्यों उठाया था? तो महात्मा गांधी जो थे पूरे भारत में ऐसा आंदोलन खड़ा करना चाहते थे जिसमें सब साथ हो। तो उन्हें पता था कि हिंदू और मुस्लिम को साथ लाए बिना वो एक बड़ा आंदोलन नहीं खड़ा कर सकते थे, इसलिए उन्होंने खिलाफत का मुद्दा उठाया था, क्योंकि इससे मुस्लिम भाई भी आंदोलन में जुड़ जाएंगे।
असहयोग आंदोलन असहयोग आंदोलन में उन्होंने किताब लिखी थी स्वराज स्वराज, जिसमें उन्होंने कहा था कि अंग्रेज़ी हुकूमत इसलिए स्थापित हो पाई क्योंकि भारतीयों ने उनका सहयोग दिया। और अगर भारतीय ही सहयोग करना बंद कर देंगे तो अंग्रेज़ी राज एक साल के अंदर ही चरमा जाएगी और स्वरोजगार आ जाएगा। तो गांधी जी को विश्वास था कि भारतीय लोग अगर सहयोग देना बंद कर दें तो अंग्रेज़ों के पास भारत छोड़ के जाने के अलावा और कोई चारा बचेगा ही नहीं। असहयोग आंदोलन के कारण क्या क्या थे? एक तो प्रथम विश्व युद्ध के बाद अंग्रेज़ों द्वारा भारतीय जनता का शोषण करना, स्वरोजगार प्रदान करने से मुकर जाना, रॉलेट एक्ट पारित करना, जालियांवाला बाग हत्याकांड होना और 1920 में कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस द्वारा आंदोलन का प्रस्ताव बहुमत से पारित होना। असहयोग आंदोलन के मुख्य प्रस्ताव क्या कहते तो तो अंग्रेज़ी सरकार द्वारा जो प्रदान की उपाधियों थी उसको वापस करना, सभी से रिक्वेस्ट किया गया। सिविल सर्विस, सेना, पुलिस कोर्ट, लेजिस्लेटिव काउंसिल स्कूलों का बहिष्कार किया गया, विदेशी वस्तुओं को जलाया गया। यदि सरकार अपनी आदतों से बाज नहीं आई तो संपूर्ण अवज्ञा आंदोलन शुरू करना, ये सब थी असहयोग आंदोलन के कुछ प्रस्ताव। अच्छा, आंदोलन के भीतर ये जो असहयोग आंदोलन था उसमें सबकी अपनी अपनी धाराएँ थी, अपने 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 आकांक्षाएँ थी। असहयोग खिलाफत आंदोलन 1921 में स्टार्ट हुई थी और इसमें सबकी अपनी अपनी आकांक्षाएँ थी, उम्मीदें थी। सभी के लिए स्वरोजगार का मतलब भिन्न था। सभी ने स्वरोजगार का मतलब एक ऐसा युग लिया था जिसमें उनके सभी कष्ट और मुसीबतें खत्म हो जाएँगी। तो शहरों में, शहर वालों ने क्या लिया? जो शहर में लोग रहते थे उन्होंने असहयोग आंदोलन का क्या मतलब निकाला? आंदोलन की शुरुआत शहरी मध्य वर्ग की हिस्सेदारी से साथ हुई। जो शहर में मध्य वर्ग थे उन्होंने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया। विद्यार्थियों ने स्कूल, कॉलेज, शिक्षकों ने अपनी नौकरी तथा वकीलों ने मुकदमा लेने से बहिष्कार किया और आंदोलन में शामिल हो गए। ये शहर में चल रहा है। प्रांतों में परिषद चुनावों का बहिष्कार किया गया, विदेशी सामानों का बहिष्कार किया गया, शराब की दुकानों के सामने प्रदर्शन किया गया। तो ये सब शहर में चल रहे थे। तो शहर के जो लोग थे वो उन्होंने असहयोग आंदोलन का ये मतलब निकाला। अधिकतर जो थे इस आंदोलन में वो मध्य वर्ग के लोग थे। बच्चों ने, विद्यार्थियों ने स्कूल कॉलेज का बहिष्कार किया, शिक्षकों ने अपनी नौकरी छोड़ दी, वकीलों ने मुकदमा लेने से मना कर दिया और प्रांतों में जो परिषद चुनाव होते थे उनका बहिष्कार किया गया, विदेशी सामानों को जलाया गया, शराब की दुकानों के सामने प्रदर्शन किया गया। अच्छा, ग्रामीण इलाकों में अलग केस था। किसान और आदिवासियों का संघर्ष धीरे धीरे हिंसक हो गया। वहीं जो ये तो शहरों में चल रहा था, लेकिन ग्रामीण इलाकों में जो किसान थे उन्होंने असहयोग आंदोलन का मतलब कुछ और निकाला और वहाँ के जो विद्रोह थे वो हिंसक हो गए थे। उसमें से एक केस है अवध के किसान आंदोलन, ठीक है, अवध का किसान आंदोलन। किसानों का नेतृत्व, अवध के जो किसान थे उनका नेतृत्व बाबा रामचंद्र ने जमींदारों और तालुकेदारों के खिलाफ किया था। बाबा रामचंद्र के लीडर थे, इनका नेतृत्व किया था अवध के जो किसान थे उनका, और उन्होंने जमींदारों और तालुकदारों के खिलाफ संघर्ष किया था।
अवध किसान सभा की स्थापना 1920 में जवाहरलाल नेहरू, बाबा रामचंद्र और कुछ अन्य नेताओं ने, लोगों ने नेतृत्व में की गई थी। तो ग्रामीण लोगों ने असहयोग आंदोलन का मतलब कुछ और निकाला। वहाँ जो गरीब किसान थे वो अमीर किसानों से अलग, उनका विरोध कर रहे थे। जो गरीब किसान थे वो अमीर किसानों का विद्रोह कर रहे थे, क्योंकि वो जमींदारी प्रथा जो थी, अगर आपने पूरा चैप्टर पढ़ा है, उसके विरोध में थे। तो किसान जो थे, जो अवध के किसान थे, उनके जो लीडर थे बाबा रामचंद्र जी, उन्होंने जमींदारों और तालुकदारों के खिलाफ संघर्ष किया था। वहीं आंध्र प्रदेश में आदिवासियों का आंदोलन, ये ये भी एक ग्रामीण का ही पार्ट है। आदिवासियों का आंदोलन अलग था। आदिवासियों ने आदिवासियों ने इस आंदोलन को किसी और तरीके से लिया। देखिए, शहर के लोगों ने आंदोलन को किसी और तरीके से लिया, ग्रामीण इलाकों में लोगों ने किसी और तरीके से लिया। ये इसका एग्जाम्पल भी था अवध वाला। अच्छा, आदिवासियों ने इस आंदोलन का मतलब कुछ और निकाला। आंध्र प्रदेश के गुडेम पहाड़ियों में अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में उग्र गोरिल्ला आंदोलन फैल गया। आदिवासियों ने अंग्रेजों पर हमला करना शुरू कर दिया, उसको नाम दिया गया गुरिल्ला आंदोलन। विद्रोहियों ने पुलिस थानों पर हमले किए। राजू को 1924 में पकड़ लिया गया और फांसी दे दी गई। तो आंध्र प्रदेश में आदिवासियों ने इस आंदोलन का मतलब कुछ और निकाला। आंध्र प्रदेश के गुडेम पहाड़ियों में अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में जो वहाँ के आदिवासी थे, उन्होंने उग्र गुरिल्ला आंदोलन फैल गया। उन्होंने पुलिस थानों पर हमले किए, पुलिस वालों को मारा। फिर राजू को उन्नीस सौ, ये जो सीताराम राजू जी थे, इनको उन्नीस सौ चौबीस में पकड़ लिया गया और उनको फांसी दे दी गई। बागानों में स्वराज। अच्छा, बागान में काम करने वालों, बागान याद है ना, चाय कॉफी नील वगैरह, तो बागान में जो काम करते थे ना, उन्होंने स्वराज का स्वराज का मतलब कुछ और निकाला। बागान श्रमिकों के लिए स्वराजगार का अर्थ था चार दीवारियों से बाहर स्वतंत्र रूप से आवाजाही। अब जो बागान श्रमिक थे उनको चार दीवारी में रखा जाता था, उनको बाहर जाने की इजाजत नहीं थी। तो उनके लिए स्वराज स्वराजगार का मतलब ये था, या इस आंदोलन का मतलब ये था कि चार दीवारियों से वो स्वतंत्र हो जाएँगे और जब चाहे आ जा सकते हैं बाहर। उन्होंने अठारह सौ उनसठ से कि अंतर्देशीय अप्रवासन अधिनियम का विरोध किया, जो अंतर्देशीय अप्रवासन अधिनियम था जिसमें इनको रखा जाता था चार दीवारी के अंदर, जिसमें उन्हें बिना अनुमति के बागानों से बाहर जाने से रोका जाता था। तो सबने अपने हिसाब से अलग-अलग मतलब निकाला। शहर में अलग तरीके से देखा गया इस आंदोलन को, ग्रामीण इलाकों में अलग, आदिवासियों ने अलग मतलब निकाला, बागान में करने वाले लोगों ने अलग निकाला मतलब इसका। तो सबने अलग-अलग तरीके से इसका हैंडल किया था इस आंदोलन को। शहरों में असहयोग आंदोलन का धीमा पड़ना। अब क्या हुआ कि शहरों में नहीं आंदोलन धीरे धीरे धीमा पड़ा। तो पूछेंगे क्यों शहर में यह आंदोलन धीमा क्यों पड़ गया, रीजन क्या था? तो आपको बताना है।
चक्की चक्की के कपड़े की तुलना में खादी का कपड़ा अधिक महँगा था। अब चक्की मतलब मशीन का कपड़ा, मशीन का कपड़ा जो था वो सस्ता था और भारत के पास ऐसा कोई मशीन तो था नहीं, और खादी का कपड़ा जो था वो महँगा था जो इंडिया वाले पहनते थे, और गरीब लोग इसे खरीद नहीं सकते थे। समझ रहे हो मेरी बात को? तो उनकी मजबूरी थी कि उनको चक्की के कपड़े खरीदने पड़ते थे, सस्ते कपड़े खरीदने पड़ते थे। अंग्रेजों के कपड़े खरीदने उनकी मजबूरी थी क्योंकि वो खादी के कपड़े नहीं खरीद सकते, वो महँगे थे। परिणाम स्वरूप वो बहुत लंबे समय तक मील के कपड़े का बहिष्कार नहीं कर सकते थे। समझ गए आप मेरी बात? जो गरीब लोग थे वो इस आंदोलन में शामिल तो थे, लेकिन वो लंबे समय तक विरोध नहीं कर सकते थे क्योंकि उन पे इतना पैसा नहीं था कि वो खादी के कपड़े पहन सके, क्योंकि वो महँगे थे। तो उनकी मजबूरी थी कि वो मशीन से बने हुए कपड़े पहनते थे। वैकल्पिक भारतीय संस्थान नहीं थे। भारतीय संस्थान क्या होता है? जैसे कॉलेज, स्कूल, इस टाइप के जो वैकल्पिक संस्थान होते हैं, मेडिकल कॉलेज वगैरह, वो इंडिया के वालों के पास नहीं था। वैकल्पिक भारतीय संस्थान नहीं थे जिनका इस्तेमाल अंग्रेजों की जगह किया जा सकता था। अब बच्चों ने पढ़ाई तो छोड़ दी, आप कितने दिन पढ़ाई छोड़ोगे? एक साल, दो साल, लेकिन फिर आप क्या करोगे जब आपको ऑप्शन ही नहीं होगा तो आपको पढ़ना पड़ेगा। इसलिए छात्रों और शिक्षकों ने सरकारी स्कूलों में वापस आना शुरू कर दिया और वकील सरकारी अदालतों में काम करने जुड़ गए। समझ गए मेरी बात? तो मजबूरी थी उनकी, जिसके कारण वो दोबारा बच्चे जो थे वो स्कूल में वापस आ गए, कॉलेज में वापस आ गए, सरकारी टीचर वापस ज्वाइन कर ली उन्होंने नौकरी, और जो वकील थे उन्होंने दोबारा वकालत शुरू कर दी, क्योंकि भारत के पास अपना कुछ नहीं था उस समय। तो इसलिए यह आंदोलन धीमा पड़ गया और आखिरकार असहयोग आंदोलन की समाप्ति हुई। और ये हुई एक घटना के कारण, उसको बोलते हैं चौरी चौरा का घटना। फरवरी 1922 में महात्मा गांधी ने आंदोलन को वापस ले लिया क्योंकि चौरी चौरा में हिंसक घटनाएँ हो गई थी। ये जगह का नाम है उत्तर प्रदेश में। अब इस घटना में क्या हुआ था कि फरवरी 1922 में गांधी जी ने नो टैक्स आंदोलन शुरू करने का फैसला किया कि हम टैक्स नहीं देंगे सरकार को। बिना किसी उकसावे के प्रदर्शन में भाग ले रहे लोगों पर पुलिस ने गोलियाँ चला दी और पुलिस वालों ने गोलियाँ चला दी लोगों पर, तो लोग अपने गुस्से को काबू नहीं कर पाए, वो हिंसक हो गए और उन्होंने पुलिस स्टेशन पर हमला कर दिया और उसमें आग लगा दी, पुलिस थाने में आग लगा दी, जिसमें कई सारे पुलिस के जो लोग थे वो जिंदा जल गए। यह घटना उत्तर प्रदेश के चौरी चौरा में हुई थी और इसी घटना के बाद ये आंदोलन भी गांधी जी ने वापस ले लिया। फिर वही बात बोलूँगा, क्यों? क्योंकि गांधी जी नहीं चाहते थे कि हिंसा हो। ठीक है, तो इस पेज पर हमने क्या जाना? इस पेज पर हमने जाना कि शहर के लोगों ने आंदोलन को कैसे लिया था, असहयोग आंदोलन को कैसे लिया था। तो अधिकतर मध्य वर्ग के लोग इस आंदोलन में शामिल थे। विद्यार्थियों ने स्कूल जाने से मना कर दिया, कॉलेज जाने से मना कर दिया, शिक्षकों ने अपनी नौकरी छोड़ दी, वकीलों ने मुकदमा लड़ने से मना कर दिया, जो परिषद चुनाव था उसका बहिष्कार किया गया, विदेशी सामानों का बहिष्कार किया गया, शराब की दुकानों को के सामने प्रदर्शन किया गया। ग्रामीण के जो किसान और आदिवासी थे उनके जो संघर्ष थे वो हिंसक हो गए। अवध में बताया था मैंने आपको कि वहाँ का नेतृत्व तो बाबा रामचंद्र जी ने किया था और अपने ही लोगों के खिलाफ किया था, जो जमींदार थे, जो गरीब किसानों का शोषण कर रहे थे, तालुकदार जो थे, उसके खिलाफ किया था। और इस अवध के जो ये किसान आंदोलन हुआ था इस अवध किसान सभा की स्थापना भी जवाहरलाल नेहरू ने, बाबा रामचंद्र ने और कुछ अन्य नेताओं ने किया था 1920 में। वहीं अगर आदिवासियों का आंदोलन के आदिवासियों ने कैसे लिया इस आंदोलन को, तो आंध्र प्रदेश के गुडेम पहाड़ियों में अल्लूरी सीताराम राजू के नेतृत्व में गुरिल्ला आंदोलन शुरू हो गया और विद्रोह ने पुलिस थानों पर हमले कर दिए और राजू को उन्नीस सौ चौबीस में पकड़कर फांसी दे दी गई। बगानों ने कैसे लिया स्वराज को, आंदोलन को, तो उन्होंने इसका अर्थ ये निकाला कि उनको चार दीवारों से बाहर स्वतंत्र रूप से आया जाना लगेगा। जो 1859 में अंतर्देशीय अप्रवास अधिनियम था उसका विरोध किया उन्होंने, और बिना, जिसमें लिखा गया था कि बिना अनुमति के बाहर वो नहीं जा सकते, तो उन्होंने अपने तरीके से इस आंदोलन को लिया कि इस आंदोलन के बाद उनको आने जाने देंगे यहाँ से वहाँ। अच्छा, शहरों में ये आंदोलन धीमा पड़ गया, क्यों? क्योंकि चक्की के कपड़े जो थे वो सस्ते थे और खादी कपड़े महंगे थे, तो जो गरीब लोग थे वो इस आंदोलन तक लंबे समय तक नहीं रह सकते थे क्योंकि वो खादी कपड़े नहीं पहन सकते थे। वैकल्पिक भारतीय संस्थान नहीं थे, जैसे कॉलेज, हॉस्पिटल, ये इंडिया वालों के पास अपना नहीं था, इसलिए छात्रों को और शिक्षकों को वापस जाना पड़ा स्कूल वगैरह, कॉलेज वगैरह, और वकील वकालत शुरू हो गई, वकीलों ने अपनी वकालत शुरू कर दी वापस। असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया गया? क्योंकि फरवरी उन्नीस सौ बाईस में चौरी चौरा की हिंसा घटना हुई थी। इस घटना में क्या हुआ था कि 1922 में गांधी जी ने नो टैक्स आंदोलन शुरू करने का फैसला लिया और बिना किसी उकसावे के प्रदर्शन कर रहे लोगों पर पुलिस ने गोलियां चला दी, जिससे लोग वहां पे गुस्से में हो गए, हिंसक हो गए। उन्होंने पुलिस स्टेशन को घेर कर उन पर हमला कर दिया, जला दिया और कई सारे पुलिस वाले जो थे वो जल गए जिंदा। तो इसके बाद ही उत्तर प्रदेश के चौरी चौरा में हुआ था ये। इस घटना के बाद ही गांधी जी ने आंदोलन को वापस ले लिया। उसी के जस्ट बाद साइमन कमीशन आया था, जो कि 1927 की बात कर रहा हूं मैं आपसे, तो बिल्कुल स्टेप वाइज चल रहे हम लोग। साइमन कमीशन 1927 में ब्रिटेन में साइमन कमीशन का गठन किया गया ताकि भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन किया जा सके। अंग्रेजों ने एक नई कमीशन बनाई थी जिसका नाम था साइमन कमीशन, 1927 में ब्रिटेन में बना था ये, ताकि भारत में जो संवैधानिक काम चल रहा है उसकी देख, उसकी निगरानी करना है कि वो सही प्रकार चल रहा है नहीं चल रहा। 1928 में साइमन कमीशन का भारत आना पूरे भारत में विद्रोह प्रदर्शन हुआ। अब जैसे ही जो साइमन कमीशन वो इंडिया आया तो उसके खिलाफ प्रदर्शन होने लगा। आपने डायलॉग सुना होगा, Simon go back, Simon go back, famous dialogue है, साइमन वापस जाओ। अंग्रेजों ने इस आयोग का विरोध किया, कांग्रेस सॉरी कांग्रेस ने इस आयोग का विरोध किया साइमन कमीशन का, क्योंकि इसमें एक भी भारतीय शामिल नहीं था। अब साइमन कमीशन तो बना दिया गया, अंग्रेजों ने बनाया, लेकिन इसमें एक भी भारतीय शामिल नहीं था ताकि वो एडवाइस दे सके कि हमें कैसा राष्ट्र चाहिए, हमें कैसा संविधान चाहिए। तो इसलिए कांग्रेस विरोध कर रही थी या लोग विरोध कर रहे थे। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ था। उसी समय उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू जी की अध्यक्षता में कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ, जिसमें पूर्ण स्वराज के संकल्प को पारित किया गया। उसमें सबने कसम खा ली कि हमें पूर्ण स्वराज जब तक नहीं मिलेगा हम शांत लोग नहीं बैठेंगे। और 26 जनवरी 1930 को स्वाधीनता दिवस घोषित किया गया। अभी हम स्वतंत्र नहीं हुए थे, लेकिन फिर भी कांग्रेस ने उस समय 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस को स्वतंत्रता दिवस घोषित किया और लोगों से आह्वान किया कि वे संपूर्ण स्वाधीनता के लिए संघर्ष करें, यानी अंग्रेज़ों से बिल्कुल लड़ने के लिए तैयार रहें, उनके खिलाफ अब लड़ाई होगी जिसमें हम संपूर्ण स्वाधीनता लेंगे, उनसे पूर्ण आज़ादी लेंगे। तो ये साइमन कमीशन के अंदर आपको लिखना है कि ब्रिटेन में इसका गठन हुआ था, जब ये भारत आए तो उनका विरोध हुआ क्योंकि इसमें एक भी भारतीय नहीं था। और उन्नीस सौ उनतीस में जब लाहौर अधिवेशन हुआ तो पूर्ण स्वराज के लिए संकल्प पारित हुआ और 26 जनवरी उन्नीस सौ तीस को स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाया गया। और इसी डेट के कारण आज भी रिपब्लिक डे जो हम लोग मनाते हैं ना, गणतंत्र दिवस, वो इसी डेट को हमने चुना था, इसी कारण से। नमक यात्रा और सहयोग आंदोलन 1930, इसी बीच ये देखिए 1930 आ गया ना, तो 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी द्वारा नमक यात्रा शुरू की गई। 6 अप्रैल 1930 को नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन यह घटना सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत थी। अब जब नमक का कानून तोड़ा, पहले क्या था कि जो भारतीय थे वो नमक नहीं बना सकते थे। अब नमक तो हर किसी को चाहिए खाने के लिए, तो गांधी जी ने एक ऐसा रास्ता चुना जिसमें सभी भाग लें, जो सबके लिए जरूरी है और नमक सबके लिए था। तो 12 मार्च उन्नीस सौ तीस को महात्मा गांधी ने नमक यात्रा शुरू करी और 6 अप्रैल उन्नीस सौ तीस को नमक बनाकर नमक का कानून का उल्लंघन किया और यहीं से सविनय अवज्ञा आंदोलन, सविनय यानी विनय, विनती करते हुए हम अवज्ञा करेंगे, मानेंगे नहीं, ऐसा आंदोलन जिसमें विनती करते हुए हम अंग्रेजों की बात नहीं मानेंगे, कानून को तोड़ेंगे, उसे बोलते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो फिर से एक नया आंदोलन शुरू हो गया जैसे ही नमक बनाया गांधी जी ने। आंदोलन में किसने भाग लिया? अब इन ये जो आंदोलन हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसमें किसने भाग लिया? तो आप बताओगे कि देश के विभिन्न हिस्सों में सविनय अवज्ञा आंदोलन लागू हो गया। गांधी जी ने साबरमती आश्रम में दांडी तक अपने अनुयायियों के साथ सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था। ग्रामीण इलाकों में गुजरात के अमीर पाटीदार और उत्तर प्रदेश के जाट आंदोलन में सक्रिय थे। क्योंकि अमीर समुदाय व्यापार अवसाद और गिरती कीमतों से बहुत प्रभावित थी, वे सविनय अवज्ञा आंदोलन में उत्साहित समर्थक बन गए। यानी जो अमीर व्यापारी थे वो भी सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल हो गए। व्यापारियों और उद्योगपतियों ने आयातित आयातित वस्तुओं को खरीदने और बेचने से इनकार कर दिया, यानी जो इंपोर्ट करके आयात आता था ना सामान, उसको खरीदने और बेचने से मना कर दिया। इसके वित्तीय सहायता देकर आंदोलन का समर्थन किया। और जो अमीर व्यापारी उद्योगपति थे, जो बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उन्होंने इस आंदोलन को फंडिंग दी, पैसा दिया, लोगों के ये खर्चे उठाए। नागपुर क्षेत्र के औद्योगिक श्रमिक वर्ग ने सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी भाग लिया। रेलवे कर्मचारियों, डाक वर्कर्स ने, छोटा नागपुर के खनिज आदि ने विरोध रैली और बहिष्कार अभियानों में भाग लिया। तो अगर आपसे पूछा जाए ना बच्चों कि सविनय अवज्ञा आंदोलन में किसने भाग लिया, तो आपको ना कुछ बेसिक वर्ड याद रखना है। जैसे एक तो याद रखना है, ग्रामीण इलाकों में जो गुजरात के अमीर पाटीदार समुदाय के लोग थे और उत्तर प्रदेश के जो जाट आंदोलन थे, यानी जाट लोग थे, जो जाट समुदाय हमारा, हमारे भाई हैं जाट वाले, उन सबने इसमें भाग लिया था। क्योंकि अमीर समुदाय व्यापार जो थे वो गिरती कीमतों से बहुत प्रभावित थे, तो उन्होंने इसमें भाग लिया। उसके अलावा व्यापारियों और उद्योगपतियों ने भी इसमें अप, अपने पैसे दिए, वित्तीय सहायता दिया, फंडिंग करी। और नागपुर क्षेत्र में औद्योगिक श्रमिक, जो श्रमिक लोग थे, श्रमिक वर्ग थे, उन्होंने भी इस आंदोलन में भाग लिया। रेल कर्मचारी की बात करें, डाक वर्कर्स की बात करें, तो कुछ बेसिक बात याद कर लीजिए। जैसे ग्रामीण इलाकों में गुजरात के अमीर पाटीदार, उत्तर प्रदेश के जाट आंदोलन, उसके अलावा व्यापारियों ने और उद्योगपतियों ने वित्तीय सहायता दी और श्रमिक वर्ग ने भाग लिया, रेल कर्मचारियों ने, डाक वर्कर्स ने। तो कुछ बेसिक वर्ड याद कर लीजिए, बस बहुत काम आ जाएगा आपके, ठीक है। आगे सविनय अवज्ञा आंदोलन की मुख्य घटनाएं आपको याद रखनी है। पहला, देश के विभिन्न हिस्सों में नमक कानून का उल्लंघन किया गया। अब जैसे ही गांधी जी ने नमक बनाया तो पूरे देश के लोग नमक बनाने लगे और इस कानून को तोड़ने लगे। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया गया, शराब की दुकानों को पिकेटिंग की गई, वन कानून का उल्लंघन किया जाने लगा। तो अब लोग ये करने लगे। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन की मुख्य घटना ये आपको लिखना है। सविनय अवज्ञा आंदोलन में ब्रिटिश सरकार की प्रतिक्रिया थी। ब्रिटिश ने जब सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करा, गांधी जी ने नमक कानून बनाकर, तो फिर ब्रिटिश ने क्या किया, अंग्रेजी नेताओं को हिरासत में ले लिया, निर्मम दमन करा, लोगों पर अत्याचार करा, शांतिपूर्ण सत्याग्रहों पर आक्रमण किया, महिलाओं बच्चों की पिटाई करी, लगभग एक हजार गिरफ्तार लोग कर लिए, गांधी जी को भी कैद कर लिया गया। तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए ब्रिटिश की प्रतिक्रिया थी, ठीक है। जल्दी पढ़ लेते हैं एक बार। साइमन कमीशन 1927 में ब्रिटेन में बनी थी और इसमें मेन उद्देश्य था कि भारत के संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना। तो जब वो भारत आया तो पूरे भारत में इसका विरोध हुआ और कांग्रेस ने इसलिए विरोध किया कि उसमें एक भी भारतीय नहीं था। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में जब उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन हुआ तो पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई और 26 जनवरी 1930 को स्वाधीनता दिवस मनाया गया। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी ने नमक यात्रा शुरू करी और 6 अप्रैल 1930 को नमक बनाकर नमक कानून का उल्लंघन किया। इसी को सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कहते हैं। किस, इस आंदोलन में किस किस ने भाग ले, भाग लिया? तो गुजरात के अमीर पाटीदार लोगों ने, उत्तर प्रदेश के जाट लोगों ने और व्यापारी उद्योगपतियों ने वित्तीय सहायता प्रदान करी। इसमें औद्योगिक श्रमिक लोग, श्रमिक वर्ग ने भाग लिया, रेलवे कर्मचारी, डाक वर्कर्स ने भाग लिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन की मुख्य घटना क्या क्या थी कि देश के विभिन्न हिस्सों में नमक कानून का उल्लंघन होने लगा, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार होने लगा, शराब की दुकानों को पिकेटिंग होने लगी, यानी शराब की दुकानों का आगे खड़े होकर लोग विरोध करते थे, वन कानून का उल्लंघन होने लगा। अब ब्रिटिश सरकार ने क्या प्रतिक्रिया करी तो कांग्रेस नेताओं को हिरासत में ले लिया, दमन का लोगों का, शांतिपूर्ण सत्याग्रह पर आक्रमण किया, महिलाओं बच्चों की पिटाई करी, एक लाख लोगों को गिरफ्तार कर लिया, गांधी जी को भी कैद कर लिया गया, जेल में डाल दिया गया। नाउ सविनय अवज्ञा आंदोलन की ना आपको विशेषता याद रखनी है, ठीक है? बस खत्म होने वाला है, पाँच मिनट की और क्लास बची है। सविनय अवज्ञा आंदोलन की आपको विशेषता याद रखनी है। इस बार लोगों को ना केवल अंग्रेज़ों का सहयोग ना कर, पहले तो कहते थे सहयोग मत करो, अब क्या होने लगा कि इस बार लोगों को ना केवल सहयोग, अंग्रेज़ों का सहयोग ना करने के लिए, बल्कि औपनिवेशिक कानूनों का उल्लंघन करने के लिए आह्वान किया गया। पहले तो हम लोग कहते थे कि हम सहयोग नहीं करेंगे। पहले जो हुआ था ना, जो हमने पहले आंदोलन किया था, वो तो था असहयोग आंदोलन, नहीं नहीं आप सहयोग नहीं करोगे। लेकिन इस आंदोलन में क्या था कि गांधी जी ने पहली बार कहा था कानून का उल्लंघन करो, यानी जो अंग्रेज़ों ने कानून बनाया था उसको तोड़ो। देश के विभिन्न भागों में हज़ारों लोगों ने नमक कानून तोड़ा, सरकारी नमक कारखानों के सामने प्रदर्शन किए, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार किया जाने लगा, किसानों ने लगान और चौकीदारों के कर ना के कर चुकाने से इनकार कर दिया, वनों में रहने वाले लोगों ने वन कानून का उल्लंघन करना शुरू कर दिया। तो ये सविनय अवज्ञा की विशेषताएँ थी। पहली बार गांधी जी ने कहा था कानून का उल्लंघन करो जो अंग्रेज़ों ने बनाया था। तो उसके बाद नमक कानून तोड़ा गया, कारखानों के सामने प्रदर्शन होने लगे, विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार होने लगा, किसानों ने लगान चुकाने से मना कर दिया, वन में रहने वाले लोगों ने वन कानून का उल्लंघन करना शुरू कर दिया। सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं की क्या भूमिका थी? तो औरतों ने बहुत बड़ी संख्या में गांधी जी के साथ नमक सत्याग्रह में भाग लिया था। हज़ारों औरतें उनकी बात सुनने के लिए यात्रा के दौरान घरों से बाहर आती थी। उन्होंने जुलूस में भी भाग लिया, नमक भी बनाया, विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों की पिकेटिंग की, कई महिलाएँ जेल भी गई थी। ग्रामीण क्षेत्रों की औरतों ने राष्ट्र की सेवा को अपना पवित्र दायित्व माना। तो ये बच्चों आपको याद रखना है, अगर आपसे पूछा जाए ना कि सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं की क्या भूमिका थी, तो बहुत बढ़ चढ़ कर उन्होंने भाग लिया था सत्याग्रह में। हज़ारों औरतें उनकी बात सुनने के लिए अपने घर से बाहर आई थी, उन्होंने जुलूस में भी भाग लिया, नमक भी बनाया, विदेशी कपड़ों का बहिष्कार किया, शराब की दुकानों की पैकेटिंग भी की उन्होंने, कई महिलाएँ जेल भी गई और ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं ने राष्ट्र की सेवा करना अपना पवित्र दायित्व, अपनी ज़िम्मेदारी मानी। सविनय अवज्ञा आंदोलन के कैसे असहयोग आंदोलन कैसे अलग था? देखो, सविनय अवज्ञा आंदोलन और असहयोग आंदोलन में क्या फर्क था, मैं आपको फर्क बताता हूं। असहयोग आंदोलन में कहा गया कि आप सरकार का ना सहयोग नहीं करोगे, जबकि सविनय अवज्ञा आंदोलन में कहा गया कि आप अंग्रेज़ों के बनाए हुए कानून को तोड़ोगे, जो कानून बनाया ना अंग्रेज़ों ने उसको तोड़ोगे। असहयोग करना और कानून तोड़ना दोनों में फर्क होता है। असहयोग आंदोलन में लक्ष्य स्वरोजगार था, लेकिन इस बार पूर्ण स्वराज। जब असहयोग आंदोलन की थी ना, उसका लक्ष्य था स्वरोज, स्वरोजगार पा, स्वरोज, स्वराज पाना, जबकि अब जो था वो था पूर्ण स्वराज पाना, पूरी तरह से आजाद होना चाहते थे हम। असहयोग में कानून का उल्लंघन शामिल नहीं था, जबकि इस आंदोलन में कानून को तोड़ना शामिल था। तो दो फर्क समझ में आ गया ना आपको। असहयोग में अंग्रेज़ों से कहा कि अंग्रेज़ों के खिलाफ हमने क्या कहा कि आप अंग्रेज़ों के का सहयोग नहीं करोगे, और इसमें हमने मांग की थी स्वराज की, और इसमें क्या कहा गया कि आप कानून को तोड़ो, और इसमें मांग किया गया पूर्ण स्वराज की, कि हमें पूरी तरह से स्वराज दे दो, पूरी तरह स्वतंत्र कर दो। सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएं क्या थी? तो इसकी कमियां कुछ थी। अनुसूचित जाति के जो लोग थे उन्होंने भागीदारी नहीं ली, क्योंकि लंबे समय से कांग्रेस उनके हितों की अनदेखी कर रही थी। तो जो अनुसूचित जाति के लोग थे उन्होंने इस आंदोलन में भाग नहीं लिया। मुस्लिम संगठनों द्वारा सविनय अवज्ञा के प्रति कोई खास उत्साह नहीं था, क्योंकि 1920 के दशक के मध्य से कांग्रेस हिंदू महासभा जैसे हिंदू धार्मिक संगठनों के करीब आने लगी थी। तो एक तो अनुसूचित जाति के लोगों ने भाग नहीं लिया इस आंदोलन में, मुस्लिम संगठनों के कारण मुस्लिम भाइयों ने भी बहुत कम भाग लिया, क्योंकि जो कांग्रेस थी उस समय उस समय हिंदू महासभा के काफी नजदीक आ रही थी। दोनों समुदायों के बीच संदेह और विश्वास का अविश्वास का माहौल हो गया था। तो दोनों जो समुदाय थे हिंदू मुस्लिम, वो एक दूसरे के प्रति उनके प्रति जो विश्वास था वो कम हो गया था। तो इस कारण जो मुस्लिम संगठन थे उन्होंने भी इस आंदोलन में भाग नहीं लिया। 1932 में पूना संधि हुआ था, ठीक है, 1932 में पूना संधि। इसमें जो दमित वर्ग थे, जो दलित वर्ग थे, जो अनुसूचित जाति के वर्ग थे, जिन्हें बाद में अनुसूचित जाति का नाम दिया गया, को प्रांतीय एवं केंद्रीय विधायी परिषदों में आरक्षित सीटें मिल गई। जो प्रांतीय चुनाव होते थे या केंद्रीय चुनाव होते थे उनमें अनुसूचित जातियों के लिए आरक्षित सीटें मिल गई। हालांकि उनके लिए मतदान सामान्य निर्वाचन क्षेत्र में ही होता था। इसको पूना संधि बोलते हैं। महात्मा गांधी जी और डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के बीच ये समझौता हुआ था। थोड़ा पढ़ लेना इसके बारे में। बाकी अब आते हैं लास्ट टॉपिक, सामूहिक अपने अपनेपन का भाव। सामूहिक अपनेपन का भाव कैसे उत्पन्न हुआ? मतलब हम लोग अलग अलग राज्य, अलग अलग धर्म के लोग थे, फिर भी हमारा देश भारत, हम लोग जुड़े कैसे? कोई तो रीजन होगा ना हम आपस में जुड़े। तो वो कौन कौन से कारक थे? वे कारक जिन्होंने भारतीय लोगों को सामूहिक अपनेपन की भावना को जगाया तथा सभी भारतीयों को लोगों को एक किया, वो कौन से कारक थे? पहला, चित्र व प्रतीक। भारत माता की प्रथम छवि बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा बनाई गई थी। इस छवि के माध्यम से राष्ट्र को पहचानने में मदद मिली। तो हम सब जुड़े एक तो इस कारण भी कि उन समय हमारे जो बंकिम चंद्र चटर्जी थे उन्होंने भारत माता की एक चित्र बनाई थी जिससे हम लोग एक सूत्र में बंध गए। लोक कथाएं, राष्ट्रवादी घूम घूम कर इन लोक कथाओं का संकलन करने लगे। ये कथाएं परंपरागत संस्कृति की सही तस्वीर पेश करती थी तथा अपनी राष्ट्रीय पहचान को ढूंढने तथा अतीत में गौरव का भाव पैदा करती थी। तो जो राष्ट्रवादी लोग थे वो लोगों को कहते थे कि अपने अपना राष्ट्र है, अब उसको स्वतंत्र करो। उसकी जो लोक कथाएं हैं, जो संस्कृति है, उसकी पहचान लोगों को याद दिलाई। झंडा, बंगाल में 1905 में स्वदेशी आंदोलन के दौरान सर्वप्रथम एक तिरंगा, हरा पीला लाल, जिसमें आठ कमल थे, ठीक है? 1921 तक आते आते महात्मा गांधी ने भी सफ़ेद, हरा और लाल रंग का तिरंगा तैयार कर लिया था। तो तिरंगा भी जो झंडा था ना, उससे भी हमारी राष्ट्रीय पहचान को काफ़ी अपनेपन का भाव पैदा हुआ। इतिहास की पूर्ण व्याख्या की गई, जो हिस्ट्री थी, उसको दोबारा रिफाइन किया गया। बहुत से भारतीय महसूस करने लगे थे कि राष्ट्र के प्रति गर्व का भाव जगाने के लिए भारतीय इतिहास को अलग ढंग से पढ़ाना जाना चाहिए, ताकि भारतीय गर्व का अनुभव कर सके। तो भारत के जो पुराने हिस्ट्री थे, जिसमें अच्छे अच्छे जो हमारे राजा महाराजा थे, उनके बारे में व्याख्या की गई, ताकि लोगों को गर्व हो अपने देश पर। इससे उनके सामूहिक अपनेपन का भाव उत्पन्न होगा। और एक लास्ट पॉइंट आपको याद कर लेना, गीत जैसे वंदे मातरम। 1870 के दशक में बंकिम चंद्र चटर्जी ने ही ये गीत लिखा था वंदे मातरम, जो मातृभूमि की स्तुति के रूप में यह गीत बंगाल के स्वदेशी आंदोलन में खूब गाया गया और जिसे बाद में हमने अपना लिया नेशनल सॉन्ग के रूप में, राष्ट्रीय गीत के रूप में हमने इसे अपना लिया वंदे मातरम को, ठीक है, जिसे बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था 1870 में, जो बंगाल के स्वदेशी आंदोलन में खूब गाया गया था उस समय। तो इन सब कारणों से ना एक अपनेपन का भाव उत्पन्न हुआ, सभी लोग आपस में जुड़ गए। क्लियर हो गया? तो इससे सामूहिक अपनेपन का अभाव हुआ था। तो बच्चों ये था आपका ये कंप्लीट चैप्टर टू जिसका रिवीजन, ये कंप्लीट रिवीजन कर लीजिए। ये मैं आपको pdf चैप्टर वन और चैप्टर टू का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे लूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक है बच्चों। और प्लीज हाथ जोड़ के विनती कर रहा हूँ कि अच्छे से मेहनत करिए और वीडियो को हो सके आपको लगे बेनिफिशियल है तो शेयर जरूर करना, क्योंकि हम लोग नए नए क्रिएटर हैं यूट्यूब पर, तो आपका सपोर्ट चाहिए अभी। तो जैसे आप सपोर्ट करोगे तो हम भी उस हिसाब से और मेहनत करेंगे आपके लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, अपना ध्यान रखना।